हेलो बच्चो राम राम कैसे हो आप सभी आप सभी का स्वागत है गोल्डन क्लासिज बार्ड मेर की सोफिशल यूट्यूब चैनल में दोस्तो आज हम बात करेंगे 25 फरोरी फर्ष्ट फारी में जो दोस्तो पेपर हुआ था रीट लेवल फर्ष्ट का उनके बारे में और उस उन सभी की आंसर की डिसा Cancer की आपके सामने में प्रस्तुत करने की कोशिज करेंगा तो दोस्तो लाइक कर देना चैनल को सबस्क्राइब कर देना और वीडियो को अपने है इनमें एक मतलब जो कोशन है वो आगे पीचे हो गई है क्योंकि उन्होंने मतलब इसी परकार का कोशन बनाए है तो आपको पूरा सैट करके बता हूंगा ठीक है दोस्तों आपका कौन से कोशन आये था उस परकार आप आप संको इस सबसे देख करके आप आराम से हो उसको ह है दोसरा कौशन है जसनाती संपरदाईरी परदान पीठ कठीन है तो दोस्तों यह कत्री अतर बीकानएरे इसतिधgrade से इसका रैट है अगला कौशन है रखड़ी और टोटी यह क्या है तो दोस्तों यह महिलाओं के गहने हैं आपको पता है रखड़ी और चोटी तो वह आपने सर पे बाहन दी जाती है और अगरा कोश्चन है कोश्चन नमर चार राजस्थान में वालरा कर्शी का परकार दोस्टो किशन इंपोर्टन और यहां राजस्तान जी के से समझ दी जो क्वेशन है वह दोस्तों बहुत यह सरल लेवल के पूछे गई हैं लेकिन करण्ट अफेर के उसे सिक्सा अधीकम मैच साइंस के वह थोड़े से हाई लेवल के थे क्वेशन तो मैं आपको बाताता हूं कि राजस्तान जी के कोशन है बहुत ही इंपोर्टेंट है जो मैंने अपने इस चैनल पर करवाए थे सेम टू सेम हूब क्वेशन यहां से आई थे तो चैनल को आप एक बार सब्सक्राइब जरूर करना अगला कोशन है राजस्तान में वादरा करशी का परकार है दोस्तों तो यह एक दोस्तों इस्थां चैनल कोशन होगा आपका कॉशन 5 जो डाइट अंसर होगा ऑपशन नमबर एइसका बिलकुल करेक्ट आंसर होगा अना रक्षित वन अगला कॉशन है कुश्ण सभी के पेपर है वह कुष्टन सेंग आई लेकिन उन्सक्रीकों क्या थो सांटे गए किसी का एक कुष्टन आगे किसी का एक दो कुषे안ड इस परकार से सब्सक्रीख पता ने कौन सी रूष काwसी कुष्ण सोरी पेपर था एस रहनी का था बीस रहनी का था वो इसमें नहीं था फिर भी मैं आपको कोशन सारे के सारे करवाता हूं यह सेम सेम पेपर आया था दोस्तों आप मिलान अपने आउशिय कर लीजीगा अगला कोशन है निम्द लेकित में से कौन सा सही विकल्प समेल इतना है कि संदर में पूचा जाता है तो दोस्तों जो सावित्री माता जो दोस्तों रोफवे यह सिरोई में नहों करके दोस्तों राजस्तान की पुस्कर अजमेर में इसे थे बाकी यह सेम टू सही है जो मैंने हाले में अभी है जो दो तीन दिन पहले यह रोफवे वाला आपको ट देख से तरल आ गया यानि कि तुरी लोग चंद माथूर के दोबारा की गए थी नेक्स्ट कुशन है राजस्थान राजी वन नीती कब लागू की गए थी तो इसका दोस्तों जो राइट आंसर होगा कुश्चन नमबर आठ का वो ऑप्शन नमबर आपका दोजार दस दोबारा भी ऑप्शन इसका राइट अंसर है नेक्स्ट कुशन है कोंबल गड़ तता गोगुंदा की मध्य की उच्छ भुमी क्या कहलाती है तो दोस्तों यह भोराट का पटार है जो यह कहलाता है इंपोर्टेंट कुश्चन है राजस्तान जोग्रोपी से संबंदित कु गई थी तो दोस्तों निस और तरीस ऑप्शन नमबर एक इसका बिलकुल करक्ट है आमें सुकुन सी बोली राजस्तान में राजस्तान में नहीं बोली जाती है वाग्री आपको पता है डूंगरपूर बांसवाड़ में बोली जाती है हरोती कोटा बुंदी बारा मेवाती यह वाग्री बोली जाती है औवधि वर राजस्तान में यह नहीं बोली जाती है इंपोर्टेंट इसका सी ऑप्सन करक्ट है अगला कुष्टन है जो Даже बात करें तो चंदर वागा पशू मेला राजस्तान में जो लगता है यह अपने जादाạnhु ayudar पाटन जहलावाड में चंदर भागा पसू मेला है जो दोस्तों लगता है नेक्स्ट कोशने कोशन नमबर 16 निम्द लिकित में से किस लोग देवता को जाहर पीर के रूप में भी पूजा जाता है दोस्तों इंपोर्टेंट कोशने राजस्तान आर्ट एंड कल्चर से सम्मा लेक्र पूजा जाता है अब कि दोस्तों ने वीडियो लेकर कर आँगा वो राजस्तान रीड लेवल फच्ट कर लेना वहांपर आपको पीडिये वग्यरہ मिल दी रहेगी जो इसकी लिंक्त वीडिवेक्डियो में आपको मिलेगी आगला क्वे किस डिता दोस्तो आपको पतागा राय स्थर में होता है लेhou sekarang पूचानमे और पिर्पीक की आँसर की बहुत सारे यानि लगबो 30-35 मिनट का वीडियो है वह मैं आपको बना करके प्रोवाइड करवाता हूं बाकि वाले दोस्तों यूट्यूब वाले चैनल है वह लगबो दो गंटा धाए घंटे में वह आपको पूरी प्रोवाइड करवाते हैं मैं आपको सही और शटिक बताता हूं ताकि राजस्तां इन लोग चाहिते है की द्रिश्टी से अगर आउम देख त्थे हैं तो दोस्तों किया चीज़ है तो दोस्तों ये एक राजस्तां का क्या है आडोती में अगर बात करें दोस्तों तो ये अपने राजस्तान के अपने कोटा बुंदी बारा और जहलावाट च्छेत में अफशर नमर बी इसका करेक्ट अंसर है नेक्स्ट कुर्शन है नेम्दलिकित मेंसे कौन सी राजस्तान की लोक नाटे शेली नहीं है अगर दोस्तों लोक नाटे सेली पूचिता है तो रमत और ख्याल दोनों है और स्वांग भी है तो इसका बी अफशर डाड़ी दोस्तों एक राजस्तान की क्या एक जाती है जो दोस्तों ढोल बजाने का काम करती है गनेश्वर संसक्रती का मेहत्वपूर्ण जो इस तल अगर पूचा जाए दोस्तों गनेश्वर सबेता अगर गनेश्वर सबेता तामर यूगिन संसक्रती का दोस्तों है क्या है मेहत्वपूर्ण इस तल गनेश्वर सबेता दोस्तोम कुछन फेर ने तो यह राजस्तान जोगरू कि से सभ्मण रूत के जो टीली होते दोस्तोम वार्शन के नाम से जाना जाता है अगला तू राष्ट्री नियान किसम्याइख मिश्थे थ posición यह तो राजस्थान की बीक Правे मेu लेकिन यह अपने बीकान दोनों जिलों मिश्टते हैं सबसे ज़्यादा जो दोस्तों चैतर पड़े वह जैसर मेर में इनका चैतर पड़े तो इसका वी ऑफ्षन राइट है अगला कोशन है दोस्तों कोशन नमबर 27 है कत्यतर गध्यरी पोथी ओलूरी अक्यातरा रचनाकार क नेक्स्ट कोशन है दोस्तों निम्द लिकित में से कौन सी पच्चिमी राजस्तान में पाई जाने वाली एक गास नहीं है आपको पता होगा जो सेवन गास है इसको करार गास ना दामन गास करार गास और सेवन गास ये तीने दोस्तों अपने पच्छीमी राजस्तान के जिशिर सिन्ग परन्थ कश्ए सकते सामंसींग कशन में उस्तान में बनाया ते इसको समरे किता नेक्स्ट कुर्शने अरावली सरंकला का उच्छतम सीकर कौन सा है तो दोस्तो इसके संदर में अगर हम बात करें अरावली का उच्छतम सीकर तो दोस्तो ये बचा जो जर्गा करके है लेकिन ये इसका गलत है इसका राइट आंसर होगा सेर सबसे पहले अगर बात करनें तो अराउली की साहर का उसेंगार तो ना इसका सब सेंगर के बात कित्स था कूशन है उप्सटन नमबर 10 के निए आपका गर्व को शीखर होगा उसके बात आएगा दो नमबर पे सेर आएगा उसके बाद में जर्गा और उसके बाद में तारा गड़ तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नमबर डीज करेक्ट आंसर अगला कोशन है चितोड गड़ के किले में त्री भूवन नारायन मंदिर का निर्मान दोस्तों किसने करवाया था इस इस रेल का जो दोस्तों बारत गॉरु ड़ाट गषारुह और्व रेल का मुक्ह देश है मैंने यूपकर कहीं पर धेखा था जोस्तों कोचिंग वरीज करवाया था जो कि इसका D option बिल्कुल right answer है मुकुंद्रा की पाड़िया कौन से जिलों में विश्त्रीत है राजस्थान में अगर दोस्तों पूछा जाएं यह question important है दोस्तों अगला repeat भी हो सकता है तो यह राजस्थान जोगरुफी से समधीत है मुकुंद्रा की पाड़िया आपको पता है राजस्थान के अपने हाडोती में है यानि कोटा बूंदी 12 जाला वाड़े option number C भी इसका correct answer है next question है महिला चित्रकारों कमला औरेलाची के नाम किस चित्रकला से लिश्यों समधी थे पर तेंट दोस्तों मैंने दस पंद्रा दिन पहले अपने इसी चैनल की माजिम से आपको तो प्रिविए स्वियर के जो दोस्तों question थे उसको उसको मैंने इस मैंने इस question को करवाय था कमला औरेलाची का समद्ध नात बाराश सेली में मैंने करवाय था राइट आंसर option नमबर एक तो वो दोस्ता वीडियो जरूर देख रहना एक बार उसके बाद में आदी कालिंचारण शेली रा रचनाकार नहीं इसका जो दोस्तों राइट आंसर होगा वह वज्जर सेंसूरी इसमें आप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है अगला है बीका नेर के नेकट समरा थल को किस लोग देव ताके ने अपना कर मिश्टल बनाए था तो आपको पता होगा फालगून की जो अमावश्या होती है उसलें जांबो जी का मेला जो वो समरा थल में लगता है जो विश्णी पड़े होते हैं चम्मल नदी के द्वारा एरी जो रचनाकार है वो दोस्तों आपका प्रत्वीरात राठोड ऑप्शन नमबर इसका बी बिल्कुल राइट है अगला कुशन है अगला कुशन है दोस्तों जनगणना 2011 के अनुसार एक व्यक्ति जिसकी आयू साथ या उससे डाइधीख है तत्था वक्सी वासा को समझने के साथ रद लिख सकता है इसमें देख को जो साक्सर कहलाता है आपको पता अगा राजास्तान की जो सांसर ताय आप Κर्मेंट करके बताना कितनी है दोस्तों बिल्कुल कोशन आगली सिफ्ट में सपने वाला कोशन है अगला क description में आपको telegram की link मिलेगी वहाँ पर आप जोइन हो जा यह टेली ग्राम channel में वहाँ पर आपको डेली हस्त लिखेस आपको notes और PDF और previous video के जह दोस्तों question PDF आपको बिल्कुल फिरी यह वो मिलती रहती है तो इसका right answer का option number B अगला क्वेस्टन है मेजा toma Jagay गया है कुंछी नदी पर मैंने आपको बाताया रहा थै दोस्तो राजस्तान जब मैंने जियोग्रफी कर वाय थी तो कोठ्वी नदी पर यह बना गया है नेक्स्ट प्रसें रामशुरूप किस्ण्रों कहाणी संग्रेनी है संग रहे नहीं है दोस्तों यह जो है दोस्तों दान का थावाई जो राजस्तानी एक कहानी है राम शरूप किस्तान के दोवारा रची थे उसके बाद में जांगिर ने मुगल बादसा बनने के बाद में किस राजपूत सासर के मन सबकों दोस्तों नहों ने जो कम कर दिया है इसका राइट आंसर होगा आप्शन नमबर आपका सी मान सिंग इसका 43 कौश्चन का बिल्कुल है वो करेक्ट आंसर होगा अगला कोश्चन है कोश्चन नमबर 44 से राजस्थान के किस संभाग में सरवाधिक मक्के का उत्पादन होता है आपको पता है राजस्थान में सरवाधिक जो मक्का होता है वो अपने जनजाती जो जनजाती लोग होते है वो सबसे ज़्यादा मक्के का से जो रोटी बगेरा क कि खाते हैं जो जन जाती है आपको पता है राजस्तान की दक्षी निस्यात्र में दक्षिन का मतब उद्यपूर यानि जो अपने उद्यपूर है बांसवरा डूंगरपूर यह सभी उद्यपूर संपाग मातार आप्शन नमर 6 करेक्ट है अगला क्वेशन किस नाम से तो दोस पासके लिए बहुत इंप्रोंट है वीश सल देव रासो किन भात्रों कावे हैं इसमें अगर बात करें तो दोस्तों अपना वीश सल देव रासो किन भात्रों कावे इसके संदर में बात करें को सन services सियाना इसका आंसरा को होगा अगला कोशन है दोस्तो क्रिशना कुमारी किश राज्य की राज कुमारी थी जिसके विवाग के विवाद में राज पूतन अमें राज नितिक उतल पूतल हो उत्पन हुआ अगला कोशन है निम्द लिखित में से किस संबेता को धूल कोट कहते हैं धूल कोट आपको पता है आहड संबेता को धूल कोट के नाम से भी जाना जाता है नेक्स्ट क्ोशन है ब्रत्य वन्य जीव संख्छ अधीनीम घो दोस्तों है कब लाग वा था तो इसका प्क्राहल और ठबा नईस सी सका बिलकुल करेक्त सब्सक्राइब करने के परियास से राजस्थान सरकार के द्वारा आयोजित मेगा जोब मेला चार और पांस फरवदी 2023 को राजस्थान के अपने उदेपुर में जो आयोजित किया गया था अप्शन नमरे बिल्कुल करक्त है याने इसमें से अधिगम क्या चीज आपसे क्वेशन पुच्छा दोस्तों इसमें आप का राजस्थान के प्रत्थम ज Soo नमबно जो बजट है विल्कुल इसका डि यह बिल्कुल करीक आंसर होगा नेक्स्ट वॉस्ट है राजस्तान आर्टी यमें में कितने भाग कितनी धार्य है इसमें जो फिल गतने बहुत आपका यह होगा दस धाराई और 29 सोरी दस भाग होगे और 29 इसमें तोटल धाराई हैं बहुत इंपोर्टेंट है नेक्स्ट दोस्तों राजस्तान में पुरातात्व एवं संग्राली विभाग का गठन है वो कब हुगा इसका राइट आंसर होगा आपका पारेखावत का समंद के स्खेल से हैं तो दोस्तों वेट लिप्टिंग का मतलब भार उत्तो लग से इसका जो सम्द हैं अगला कोशन ने राजस्तान राजिये का अधिकारिक नर्त्य कौन सा है आधिकारिक यनि कि जो लोक नर्त्य भी पूछ सकते हैं यह दोड़ा सा ढूंब करके कुछा है अधिकारिक नरते तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नमबर डी घुमर इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा उसके बाद में कुछन नमबर है अगला आपका अठावन अधिनियम 2009 के द्वारा वी दिश्ट शात्र और सिक्सक का अनुपात पूचा दोस्तो अठावन कुछन का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नमबर ए तीस अनुपात एक बिल्कुल करेक्ट आंसर इसका एक नमबर ऑप्शन राइट है अगला कुछन हाली में सुर्क्यों में रहा मगरादी उधेपूर के किस जील में इस्तित थे यह दोस्तों आपको पता होगा जैसमघ्ण जील में आपको पता होगा बाबा का भागणा है और सबसे बड़ा का भागणा है कि भूब्हो नेक्स्टो राजस्थान में निया तक बनो है जो कब प्रार्णा भूआ क्यों कोश्चन 6 का राइट अंसर है उप्सट्ट is 29 जुलाइ covering 2021 तोक्यों Simon प्रपिक 2020 में अवनी लेख राजो जैपुर से समय ते इसके दोड़ा टोटल कितने पड़क जीते थे इंपॉर्ट इंपॉर्टन को से यह रिपीट भी हो सकता हैं टोक्यों और पेरा ओलंपिक 2020 में अवनी लेख राके दौरा कुल कितने पड़क जीते गए थे एक सब्सक्र भी देखे थे कि जोदपुर में राष्ट्रिय पादप अनुवांशिक संसाधनी ब्योरो का प्रादिशिक केंद्र कब इस्थाफित किया गया था इसका जो दोस्तों राइट आंसर होगा वह आपका सब्सक्राइब करेक्ट आंसर है नेक्स्ट कुर्शने प्रख्यात धार्म कुष्र इसका किया गये था अगला कोसल्त नेमनांकीत से राजस्थान के किःफ्यों कि खेल की खिलाडियों को पद्र मस्ध्रिक सक्षार यकों किया जा चूका है सभी इसका राइट लेकिन फिर ब अगला कोशन है राजस्तान के खिलाडी धंजय दर्जी जो हाली में खबरों में थे वो किस खेल से सम्मादित है तो जो धंजय दोस्तों दर्जी है वो फुटबोल से जो सम्मादित थे अगला कोश्चन देसंबर 2022 में किसे गलोबल यूथ वुमन राइट्स चेंप्चिन्स अवार्ड जो दिया गया है तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा अब दो तीन व्यक्ति को दिया गया था इसमें डॉक्टर कृती भारती है यह एक आप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट है इनमें से एक अगला क्वेशन है अगर एक उच्छ प्रात्मिक विध्याले में कुल 130 विध्यारती नामा के थे तब सरकार द्वारा उस विध्याले में कितने अध्याफाकों के स्विक्रित पद होंगे तो इसका जो दोस्ता राइट आंसर होगा क्वेशन नमबर आपका 68 तो वह आपका होगा ऑफ्षन नमबर बिल्कुल करेक्ट ऑफ्षन नमबर आपका भी है वह चार होगा ठीक है अगला कोशन है दोस्तों अध्रश्ट वेस्त्रवे सामगरी का प्रियोग करते समय किसी सूतर का पालन करना चाहिए तो इसका राइट आंसर होगा आपका ऑफ्षन नमबर अगला है क्वेश्टन नमबर सत्तर जल जीवन मिसन सरकार द्वारा एक महत्तोकुन कार्यकर्म है जिसका अधिशी हर ग्रामिन छत्र में यह घरों में 2024 तक नल का पानी उप्लब कराना बिल्कुल इसका टार्गेट यह नहीं 2024 तक है वह सरकाने का हमें उनको पानी घर तो पहुंचा देंगे विद्याले प्रबंद समीति के कुल साधाशियों में से कम से कम कि यहां पर इस क्वेशन का जो आंसर होगा वह सब्सक्राइब आपका बिल्कुल सी ऑप्षन है वह बिल्कुल एक बट्टे चार इसका करेक्ट आंसर बैठता है अगला क्वेशन निदेशाले जो अस्तित है दोस्तों सरसों वाला आपको पता है सेवर भरतपुर में इस्त तता सामाजी को सेक्षण ही कप पिच्ड़े वर्गों से समान दित हैं उन्हें पारिभासिक किया गया है इसका इसमें जो आपका राइट आंसर होगा वह आपका अलाभित अस्वीदा ग्रिस्त समूर में यह आपको ध्यान में रखना है राइट आंसर इसका सी ऑप्षन है अगला क्वेशन है 74 ओस्ट्राहिंद 22 का जो आयोजन इस्तल है वह कौन सा है आयोजन जो इस्तल था इसमें अगर बात करें तो आपका चोहतर में जो राइट आंसर होगा चोहतर में ऑप्षन नमबर एक महाजन फिल्ड फायरिंग रेंज भी का नेर्ड बिल्कुल एक ऑप चैस्ते जुमब करें के तो घंठ था आते हैं चैस्तहई जो सीमा बनाते हैं बंड और बीकानेर गंगन अगरवाले तो आपको धियंत में रखना है आप अग्ला कोस्टे को सैंवंटीशें है राजिव गांदी डिजिटल योदाना कि वर्त शुरू की गए टी 76 question का right answer होगा 2013-14 में की गई थी start अगला question देके मेत्र के पूछा जा तो वो दोस्तो आपका right answer दोलपूर में इस्तित है next question है समगरश शिक्सा अभियान के अंतरगत खंड इस्तर का सरोच मधधी कारी कौन होता है तो इसका जो right answer होगा वो cb अगला question है दोस्तो रीट के मेरे प्यारे विज्यातियों राजस्तान के अरजुनलाल जाट ने टॉंक्यों ऑलम्पिक 2020 में किस परदा में भाग लिया था तो जो अरजुनलाल जाट का जो समधित अगर खेल आप से पूछाएं तो इसका जो दोस्तो right answer होगा वो option number आपका नोका यन B option बिल्कुल correct answer होगा अरजुनलाल जाट next question है में तरों आप सेंदर को जरूर से जल्दी से subscribe कर देजिगा next question है सांसकर्टी का संस्थान भारती लोककला मंदल आपको पता है उदेपूर मीस्तित है और इनके जो दोस्तों परमुक वता वो राजस्थान का अपने राजीपाल होता है भारती लोककला मंदल उदेपूर देवी लाल सामर अगर आपको ग्याद है तो अगला कोशन है 81 सेक्सिक अनुप्रियोग में विश्य वस्तू किस परकार की होनी चाहिए 81 इसका राइट आंसर है सरल से जटील है वो ना कि जटील से सरल ऑप्षिन नमर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है अगला कोशन है कोशन नमर 82 है निम्द लिखित में से कौन सा वन आपको पता है जालो जिले का जो दोस्तों सुभंग करें वो कुरंजा तो दोस्तों नहीं है इसका राइट आंसर होगा आपका बालू जिसको रिंच के नाम से जाना जाता आप्षिन नमबर 20 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है नेक्स्ट कोशन सब्सक्राइब दोस्तों यह सैम टो सैम कोशन है मैंने अपनी कम्यूनिटी पोस्ट फर भी मैंने अपनी इसी चैनल पर लग गया था और इसमें कई बच्चों के आंसर जो सही आए थे उन्होंने लगबग आज है वो यह कोशन सही करके आए थे तो इसका राइट आंसर और अनिवारी शिक्सा अधीनियम उन्हीं दोजार नौ खालिस्तान आयूवर्ग के बालकों को निस उल्कूर अनिवारी शिक्सा के सुनी चित करता है पिच्चा सी का जो राइट आंसर होगा वो आप्शन नमबर आपका छे से लेकर के चौदा ऑप्शन नमबर एक बिल्क आपने केप्टन सिवा चोहां सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है च्छी का सी ऑप्शन अगला कुशन है दोस्तों एटी सेवने दो स्टेडी ओफ एड्मिनिस्ट्रेटिव के लेखर कोन है इसका जो दोस्तों राइट आंसर होगा वह आपका आप्शन नमबर ए होगा अगला कुशन है ऑप्रेशन सरधावा का संबंद इसमें अगर पूछा जाएं तो दोस्तों सीमा सुरुकसाबल जिसको सौर्ट में बी एस एफ के नाम से जाना जाता तो उनसे संबंदित हैं अब दोस्ता आप एक कमेंट करके बताएं ऑप्रेशन असमीता का संबंद किस् गंगा नगर में भी ऑप्शन इसका राइट अंसर एक दस पर वस आपको पता हैं दोस्तों अफरीका में सी ओप्शन इसका करेक्ट आंसर नेम लिकित में से शुद्ध सब्द को आपको चाड़ता है तो अभी जो शब्र वह बिल्कुल दोस्तों क्या इसका राइट आंसर और सथक शभ्ण से नेक्स्ट को सिर्ट करेक्ट फिर नफेंश सेलों के शायहा पता होगा तो दोस्तों मुख्यमंत्री इसको दलाता है संस्वly और सब्सक्राइब हुआ नेक्स्ट वैस्ट नबर च्याणवे इसका राइट आंसर आप देखिए चिन्नु का राइट वैसका राइट अंसर और अप्सन नमबर डी बिल्कुल करेक्ट है अगला कुंसर ने रिये यूकम का योग बताना है दोस्तों रेके यूकम के जो sits योग होता है वो आपको पता है आपको कितने होते हैं कमेंट करके हमें जरूर बता हैं फिर भी मैं आपको बता देता हूँ झाबरेश करेक्ट है सी होगा सो इसका हंडरें पर्षण राइट हैं नेक्स्ट इसमें रेकिर्य रिख्या pen R Alumni कि आख कर्या नहीं हैत्त अ यप वीरी वरी इंपोर्टन ये दोस्तों और बहुत इसरल है तो सब्सक्रेक्षन नमर रीविट आंस्व होगा वह भाया लिट करें करेक्र अगला कुछल्न है धर को सब्सक्राइब प्ररॉब कश़वतै इसमिल्ग छागा भी तर्वार्ट को सब्सक्राइब कि जा है तो यह फोका ऑफिस अनवर निपर में अगला झाल सुनियों विसके यह वहां की यादि किसी पिंड़ पर कारीरत बल सुनरी है तो इसका समयग क्या होगा तो जो दोस्ते हैं इसका समयग बढ़ेगा वो क्या हगा थो आपको पता यानि कोश्चन नमर आपका 104 का जो राइट आंसर होगा वो ऑप्सटन नमर बी बिल्कुल करेक्ट है गलुकोज पाइरूकल अमल सी ओटू और जल नेक्स्ट कोश्चन तीक परिवरतने गरम करने पर पीटी तार का चमकना बिल्कूल ऑप्सटन नमर एक इसका राइट आंसर ह सव्चन के लिखित सब्सक्रणिक लिखित में से कौन सा सब्सक्राइटन ओकरिकरों को नमज़ा का इसका जो राजासी ओक्स्न नमर नंमर इन्सर को जो राइट और Evolution क्वेशन नमबर 110 का बिल्कुल और सई और सठीक जो आंसर है वो आप कमेंट करके जरूर बताएं यह कोशन है मेरी समझ से थोड़ा सा दोस्तों वहार है शोरी इसके लिए मापिश चाहूंगा दोस्तों यह आप कमेंट करके जरूर बताएं कोशन नमबर 110 का फिर भी मैं इसमें अगर बात करें दोस्तों तो इसमें जो क्रिया आपकी बनी है क्वेशन नमबर 111 में और सब्सक्राइब कोई नहीं भूलेगा तो दोस्तों मैंने बताए था बलवन सिंग में था सबसे पहले दोस्तों वीडियो के अंत्र मैंने बताए था यह दोस्तों बहुत इसका जो दोस्तों राइट आंसर होगा कोशन नमबर 113 का जो दोस्तों अगर बात करें राइट आंसर ऑप्शन नमबर D हैपी रीनिस का राइट आंसर है नेश्ट क्वेशन है सीता खाना खाकर जैपूर जाएगी वाक्य में कौन सी क्रिया हैं तो 114 का जो दोस्तो राइट आंसर होगा वो अप्शन नमबर आपका पूर्व कालिक क्रिया बिल्कुल इसका राइट आंसर होगा मीरा भाई का जर्म आपको पता हैं इसका कुड़की ग्राम पाली मिन का जर्म हुआ था और उधेपुर मेवाडिन को इसकी जो साधी हुई थी आगला कौशन सही विकल्फ का जाहिन करना इसका जो दोस्तो राइट आंसर करके लिए वो दू इसका राइट आंसर होगा तो इसका रायों अगला कुशन है जिस परीक्सिया में सभी प्रश्णों का इस तर एक समार हो उसमें निम्न में से किस गुण का अभाव रहेगा तो वी बेद कारीक्ता का दोस्तों यह अभाव रहेगा बिल्कुल इसका राइट आंसर है नेक्स कुशन है दोस्तों कुशन नमबर 118 का जो दोस्तों आंसर की अगर आपकी बनती है तो वो अप्शन नमबर C बिल्कुल आपकिसकी प्रक्टिबिलिटी राइट आंसर है question number 119 में अगर बात करें तो इसका जो दोस्तो right answer है question number 119 तो इसका option number 1 बिल्कुल इसना right answer है next 120 है आपकी कगसा के कुछ विध्यात्यों का गनीत के प्रती नकार अत्मक दृष्टी कौन है इसका जो दोस्तो right answer है question number 120 option number D section video में दोस्तो क्या करेंगे हम सोधार करने का परियास करेंगे तो ये उनको दूर करने का दोस्तो क्या है इसका मुक्य answer बनता है उसके बाद में विध्यार्चियों के अधिक गवन के कमजोर चैत्रों के पहचान करने के लिए question number 121 का right answer option number D बिल्कुल निदानात्मक जो परिक्षण है बिल्कुल right answer है इनमें से कौन सी question number 122 इसकी जो दोस्तो right answer है मानव परिष्चिति को प्रभावित करती है तो ये दोस्तो जो धार्मी इस्थान है वो मानव जीवन को क्या करती है हैं दोस्तो प्रभावित करते हैं चेंजेज करती है अगला question है question number आपका 123 है जो यहां यहां पर नहीं देते है question number 123 का दोस्तो correct answer है वो option number आपका C बिल्कुल है इट डॉलॉप बार करोटेश स्कील उप इन इन इस्टूडेंट option number C इसका correct answer है नेक्स्ट के शिक्षण एवम अधी गम में खोज उपा गम के उप्योग को लोग परे बनाने का stress इसका right answer option number आपका जो बैठेगा question number 124 का डी option बिल्कुल करेक्ट है जेरोम बुरुनर 125 नेम्द लिकित में से कौन्ची स्रवे साहिक शामगरी नहीं है question number 125 का सीधा और simple answer है option number आपका C mark कर देता हूं देखे ठीक है ap dieo scope next 126 है is piece must product इसमें अगर बात करें 126 में right answer जवाब का बनता है option number rating rating इसका ये right answer बी option है नेम्द लिकित में से वर्गात्मक और युग पद समीक करनों को हल करने में उप्यूप जो section वे दिए दोस्तों वह आपकी कौन सी है graph इसका right answer है option number 127 का बी बिल्कुल correct answer है इन में से कौन सा कागस प्लेनल बोर्ड के पीचे है चिपका या रहता है एक 188 का right answer option नमबर एक है रेग मालका अगस अगला देखिए दोस्तों question number आपका screen के ओपर आग चुका है जल्दी से देखिए question number आपका 119 जो right answer है वह आपका ज्यादा टाइम में लेगे तो इसका right answer होगा option नमबर आपका screen फ्लोन पेन फ्लोन बोर्ड कहते हैं question number 132 का correct answer जो बैठता है आपका option number 132 का A मानो वेकार मंद बुद्धी विज्यार्थी नेक्स्ट question है 133 question है यह दिपी विज्यान शिक्सर किसी भी परकरण को सीधा नहीं समझता है उनके संदर में अगर question बात करें तो दोस्तों 133 का जो right answer है वह आपका option answer होगा दोनी सामें विदी option number C 35 में अगर बात करें question number 135 में आपका सी बैठता सोर मंडल 136 में अगर बात करें तो इसका right answer आपका बैठता education program option number B right 37 में अगर बात करें जर्म के समय एक नवजात का सीर अपने सरीर की कुल लंबाई के कितने परतिशत तक रहता है तो दोस्तों 25% तक इसका 136 option A आपका correct answer नेक्स्ट question देखें में तो अरिद्धिमा ध्यान की कमी ये इसमें अगर बात करें question number 138 138 में आपका option number D बैटेगा परतिगमन 149 question देखें अपनी mobile screen को उपर question number 149 का right answer option number B वस्तू समनून करम परिक्षन 140 का right answer होगा कौन सा इसमें युग्म समयलित नहीं है तो इसकी नर्चुआ समयलिते हैं ये बिली वाला चमयलिते हैं चंपेंजी वाला सही है लेकिन कभूतर वाला option number 20 का ये समयलित जोड़ा नहीं है option number 20 का right answer है उसके बाद में question number 141 में अगर हम बात करें मित्रों तो 141 का जो आपका right answer बैटाएगा option number 1 ये राइट है अगला question question number 142 का option number एक आपका right है डिस ग्राफिया 143 में फटा फटा आपको बता देता हूं ठीक है वीडियो कांद में मैं आपको थोड़ा सा suggestion देख देदूंगा वह आप जरूर ध्यान से सुनना दुस्तों question number 143 का option number आपका right है 44 का अगर बात करें तो 44 में आपका option number है वो बी बिल्कुल right है 144 का option number आपका right है ज्यान से आप अपने पेपर में जो क्रिट कर देना 45 में आपका option number जो बच्छों की व्यक्तित भिनता का जो कारण है 145 right answer आपका option number बी है अगला question question number 145 के बाद में आपका आता है 146 औरेडिये तरंगे संचार के उदाने तो दोस्तों यह आपके बेतार option number डी बिल्कुल आपका इसका correct answer है 147 में अगर बाद करें तो दोस्तों पुस्तकालियों को डीजिटल डूप में रखना दोस्तों आपका डीजिटल पुस्तकालिये जो कहला ता option number और सी बिल्कुल correct answer है 147 का 148 में अगर बाद करें मित्रों तो 140 का राइट आंसर आपका नमबर एक होगा लिंक कहते हैं इसको और 49 में अगर बाद करें तो इसका जो राइट आंसर होगा option number सी सब इसक्रिट के लिए हैं और 150 में साथ यह अगर हम बाद करें इसका राइट आंसर आपका होगा सूपर कंप्यूटर अब दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूब बताए और आप दोस्तों एक कमेंट इतना भी करके आप बताए कि आपके रिट लेवल में है जो कौन-कौन सा आपका रिट लेवल हुआ था और आपके कुल कितने नमबर आ रहे हैं उसके अधर आपको एक वीडियो बनाओंगा दोस्तों रीट कटाफ को लेकरके बीडियो अप्लोड तरूंगा जो कि टेलिग्राम पे दोस्तों मैंने वह पॉल कर रहा हैं दोस्तों वहां पर अपना आंसर शरूर देना चलिए दोस्तों नेक्स्ट आंसर की आते ही मैं आपको सबसे पह कराऊंगा दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरू कर देना थैंक यूजू